नमस्कार, मैं हूं राजेश सिंह और आज हमारे साथ हैं Jharkhand के चीफ मुख्यमंत्री श्री Raghubar Das जी और इनसे बात करेंगे हम प्रदेश में इन्वेस्टमेंट का, मोमेंटम Jharkhand का। सर स्वागत है आपका जी मीडिया पे।
धन्यवाद धन्यवाद।
सबसे पहले तो सर हम ये जानना चाहेंगे कि मोमेंटम Jharkhand से राज्य सरकार को क्या एक्सपेक्टेशंस है, किस तरह के इन्वेस्टमेंट की आप आशा करते हैं?
Jharkhand एक ऐसा राज्य है देश का जो संभावनाओं से भरा प्रदेश है, जहां देश का 40 परसेंट रिसोर्सेज Jharkhand में ही है और जो भारतीय जनता पार्टी सिर्फ विकास की राजनीति ही करती है और इसको ध्यान में रखकर हमारी सरकार ने जो हमारे पास रिसोर्सेज है, Jharkhand एक समृद्ध राज्य लेकिन इसकी गोद में गरीबी पलती है और उस गरीबी को समाप्त करना, इस Jharkhand में जो बेरोजगारी है उसको समाप्त करना, इस Jharkhand में जो पलायन बड़े पैमाने पर होते हैं, जो Jharkhand के पर कलंक है, इस कलंक को मिटाने के लिए Jharkhand सरकार राज्य गठन के बाद पहली बार Global Investor Summit के आयोजन की जा रही है। और इसके पहले एक वर्ष तक हमने विभिन्न राज्यों में रोड शो करने का काम किया, दो तीन देश भी हमने जाने का काम किया और जो उस रोड शो में जो निवेशक का रुझान हमें प्राप्त हुई तो हमें लगा कि पूरी दुनिया से हम अपने जो निवेशक हैं उनको Jharkhand की धरती में बुलाएं और जिस उद्देश्य से भगवान बिरसा मुंडा, सिद्धू कान्हू ने जो शोषण और गरीबी के खिलाफ शंखनाद किए थे, तो उनके सपना को पूरा करने के लिए कि Jharkhand में रहने वाले हर लोग को रोजगार मिले, स्वरोजगार मिले, इस चिंता के साथ Jharkhand सरकार ग्लोबल समिट का आयोजन कर रही है।
बिल्कुल आपने ठीक है, जैसे कि आपने कहा कि नेचुरल रिसोर्सेज देश का 40 परसेंट Jharkhand के पास है, लेकिन कोई इन्वेस्टर्स को नेचुरल रिसोर्सेज के अलावा भी कुछ चाहिए, जैसे उन्हें अच्छी इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, स्किल्ड लेबर चाहिए, चीप लेबर चाहिए, फिर अगर लेबर सारा प्रोडक्ट बनता है तो उसके लिए मार्केट चाहिए, उसको एक्सपोर्ट करने की फैसिलिटी, इन सब सिलसिले के लिए सरकार ने क्या काम किया और आगे क्या योजनाएं हैं?
देखिए, मैं एक मजदूर हूँ और टाटा स्टील में काम कर चुका हूँ और एक इंडस्ट्री को चाहे एक व्यापारी को क्या चीज़ चाहिए, एक मजदूर रहते हुए मैंने इसको महसूस की है। कोई भी उद्योगपति, कोई भी व्यापारी किसी भी प्रदेश में निवेश करेगा तो उसकी पहली प्राथमिकता होती है प्रॉफिट।
दूसरी प्राथमिकता होती है कि हम अपनी कमाया हुआ धन अगर किसी राज्य में लगाते हैं तो हमारी सुरक्षा भी होनी चाहिए। तीसरा, निवेशक वहीं जाता है जहां सरकार की नीतियां अच्छी होती है, सरकार की नीयत भी साफ होनी चाहिए। तो हमारी सरकार में सरकार की नीयत और नीति दोनों साफ है, पारदर्शी है। सरकार मेरी बनने के बाद हमने सबसे पहला फोकस किया नीतियां बनाने में, और हमने नई औद्योगिक पूंजी निवेश प्रोत्साहन नीति बनाई और करीब 10-11 परिक्षेत्र ऐसे हैं जहां Jharkhand में निवेशक निवेश कर सकते हैं, उसके लिए नीतियां बनाने लगे काम की। क्योंकि Jharkhand माइंस मिनरल्स के साथ साथ यहाँ हमारे यहाँ सब्जी भी काफ़ी होती है, तो हम फूड प्रोसेसिंग की पॉलिसी बनाएं। तो इस राज्य में ऑटोमोबाइल हब की भी बनने की संभावना है और इसलिए ऑटोमोबाइल हमने पॉलिसी भी बनाई। इस राज्य में अगर हमें ज़्यादा लोगों को रोज़गार देना है, क्योंकि Jharkhand एक गरीब राज्य है, गांव में अगर हम जाते हैं तो बहुत से हमारे बच्चे बच्चियां गरीबी के कारण कॉलेज की उस शिक्षा नहीं देख पाए, उनको स्किल्ड कर हमें छोटे-छोटे जो मध्यम उद्योग, ग्राम उद्योग, कुटीर उद्योग लगाकर उनको हम रोजगार दे सकते हैं। और टेक्सटाइल एक ऐसा सेक्टर है जहां काफ़ी रोजगार की गुंजाइश है, तो टेक्सटाइल पॉलिसी भी हमने बनाई और देश का बेहतरीन राज्य का टेक्सटाइल पॉलिसी अगर कहें तो वह Jharkhand का। और इस दिशा में काफ़ी निवेशक टेक्सटाइल के सेक्टर में निवेश करने आ रहे हैं। एक दो लोग ज़मीन भी देख लिए हैं, ज़मीन हमने दे भी दी है और दो तीन महीने के अंदर ही टेक्सटाइल का यहाँ काम शुरू हो जाएगा। तो काफ़ी बड़े पैमाने पर हमारे बच्चे बच्चियाँ यहाँ टेक्सटाइल के सेक्टर में दिल्ली, गुड़गांव, अनेक राज्य जाते हैं। हमारी कोशिश है कि जो हमारे बच्चे टेक्सटाइल के सेक्टर में, गारमेंट के सेक्टर में, जो दूसरे क्षेत्र में है, वो Jharkhand में ही आए, अपने घर पे उन्हें रोज़गार मिले। तो इसलिए जितनी नीतियाँ जो बननी चाहिए, उसी तरह Jharkhand प्राकृतिक की गोद में बसी हुई है। यहाँ जो प्राकृतिक छटाएँ हैं, जितना हमारे पास फॉल है, देश में किसी राज्य के पास इतना फॉल नहीं है। जितने हमारे पास सांस्कृतिक टूरिज्म है, जितना हमारे पास माइनिंग टूरिज्म है, तो टूरिज्म का सेक्टर भी ऐसा है जहां हम उद्योग का दर्जा देकर हम अधिक से अधिक लोगों को रोजगार दे सकते हैं।
बिल्कुल आपने ठीक कहा कि हाँ बिल्कुल।
तो इसलिए हमने पर्यटन पॉलिसी भी बनाई, हमने फिल्म सिटी भी पॉलिसी बनाई और फिल्म की शूटिंग चल रही है। अभी दिव्या बालन उसकी फिल्म की शूटिंग एक महीना दुमका में की।
बिल्कुल, इन सब चीज़ों से परसेप्शन भी Jharkhand का अच्छा बनेगा, क्योंकि जैसा कि सबसे दुनिया में एक परसेप्शन बना हुआ है, देश में परसेप्शन बना हुआ है कि Jharkhand में लॉ एंड ऑर्डर का may be because of political instability ये चीज़ रही है, तो बना हुआ है, नक्सल नक्सल प्रॉब्लम है, लोगों को जो इन्वेस्टर्स आते हैं उनको साफ़ सुथरे तरीके से काम करने नहीं दिया जाता है। इन परसेप्शंस को चेंज करने के लिए सरकार क्या कर रही है, उस सिलसिले में आप?
उसके लिए सबसे पहली नीतियाँ और उस नीतियाँ का इम्प्लीमेंटेशन के लिए प्रभावशाली single window system. World Bank लगातार Jharkhand को लैंड रिफॉर्म्स के मामले में पिछले बार भी हम देश का पहला राज्य था, आज भी हम पहला राज्य है। हमने लैंड रिफॉर्म्स की अब कोई भी फैक्ट्री में पाँच साल के अंदर ही कोई इंस्पेक्शन करने फैक्ट्री के अंदर जा सकता, अभी परमिशन लेके। दूसरा जो साल साल रिन्यूअल करने का झंझट था उसको हमने समाप्त करके पाँच साल में एक बार आप रिन्यूअल होगा। जो फोर्टी लेबर एक्ट है, उस लेबर एक्ट को भी हमने एक एकल खिड़की के माध्यम से उसका समाधान हो जाए, तो हमने सिंगल विंडो सिस्टम प्रभावशाली बनाया। उसी तरह जो लॉ एंड ऑर्डर दो साल हमारी सरकार को हो गई, Jharkhand पहले बदनाम था भ्रष्टाचार से और उग्रवादी घटनाओं से। तो दो साल में मैंने जी टीवी में कहीं नहीं सुना कि Jharkhand में किसी मंत्री अधिकारी पर भ्रष्टाचार का आरोप लगा। जहां दो साल पहले टीवी में स्कैम Jharkhand का चित्र आता रहता था, उसी तरह उग्रवाद की घटनाएं भी आप बड़ी-बड़ी घटनाएं टीवी के सुर्खियों में रहता था, लेकिन एक दो वर्ष के अंदर कहीं भी नेशनल टीवी के सुर्खियों में Jharkhand उग्रवाद की समस्या को लेकर नहीं आई, क्योंकि सरकार गठन होने के बाद से मैंने कहा सुरक्षा, इस सरकार की पहली प्राथमिकता होती कि आम जनता को हम सुरक्षा सुनिश्चित करें, और इसलिए इस राज्य की जो कानून को जो चुनौती दे रहा था तो उनसे निपटने का काम हमने शुरुआत की और उसके लिए हमारे पुलिस तंत्र को मजबूत की। और आज मैं नहीं कर रहा हूँ, पूरी भारत सरकार कह रही है कि उग्रवाद Jharkhand में 50-60 परसेंट समाप्त हो चुकी है।
दूसरी जो इन्वेस्टर्स की चिंता होती है Jharkhand में इन्वेस्टमेंट करने पे कि यहाँ की लैंड एक्विजिशन को लेके काफ़ी दिक्कतें उनको होती थी, खासकर जो संथाल परगना एक्ट है या छोटा नागपुर टेनेंसी एक्ट है, उसके तहत लैंड एक्विजिशन में उनको दिक्कत होती है। कोई भी इंडस्ट्रीज अगर इंडस्ट्री सेटअप करना चाहते हैं तो सबसे पहला उन्हें ज़मीन की ज़रूरत होती है। उस सिलसिले में आपकी सरकार ने क्या काम किया है ताकि उनको लैंड आसानी से
देखिए, यहाँ यहाँ कभी भी ज़मीन की कोई दिक्कत नहीं है। मैंने फिर कहा, पहले भी यहाँ एमयू हुए, जो भी मुख्यमंत्री बने उन्होंने भी कोशिश की, लेकिन नीतियाँ बनाने के साथ कुछ करने के पहले वो सरकार गिर जाती थी।
लैंड Jharkhand में कोई प्रॉब्लम नहीं है और हम आज ना ग्लोबल सबमिट कर रहे हैं। इस दो वर्ष के अंदर हमने करीब पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए का पूंजी निवेश धरातल में मेरा काम चल रहा है। अगला महीना ही हम नगरी में फूड प्रोसेसिंग प्लांट का उद्घाटन करने जा रहे हैं। हमारे पास इतनी ज़मीन है सरकार के पास, और इसीलिए जो अलग अलग आयडा बीआईडा बना हुआ था सबको कलप्स करके हमने Jharkhand इंडस्ट्री डेवलपमेंट अथॉरिटी बनाया। और सरकार के अनेक विभाग के पास इतनी खाली ज़मीन है जो इंक्रोच हो रहा है, वो सारा ज़मीन को हमने विभाग का कहा ट्रांसफ़र करके Jharkhand इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट अथॉरिटी में दो। जो भी निवेशक आएगा एक महीना के अंदर गारंटी, जो बीस पच्चीस हज़ार करोड़ निवेश कर रहे हैं उनसे आप इंक्वायरी कर सकते हैं। विद इन वन मंथ ज़मीन, जितना ज़मीन मांगा, चाहे पचास एकड़ चाहे पाँच एकड़, विद इन वन मंथ के अंदर ज़मीन उनको हम सुपुर्द कर दे रहे हैं।